Good morning dear second year nursing students. आज हमारा टॉपिक है portal hypertension. Hypertension आप सभी ने सुना होगा, लेकिन कोई आपसे यदि क्वेश्चन पूछे कि portal hypertension क्या है तो उसका आंसर समझने के लिए हम आगे बढ़ेंगे। आपने पोर्टल सर्कुलेशन सुना होगा। पोर्टल सर्कुलेशन के अंदर increased pressure that is called portal hypertension. जैसे कि पोर्टल सर्कुलेशन कहाँ होता है, तो ये सर्कुलेशन होता है इंटेस्टाइन और लीवर के बीच में। कहाँ होता है? इंटेस्टाइन और लीवर के बीच में, या अपन ये कहें गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम के जो ऑर्गन है वो उनके और लीवर के बीच में ये सर्कुलेशन होता है। हम आगे डायग्राम में देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये लीवर है, राइट, और ये इंटेस्टाइन्स हैं और ये हो गया स्टमक। अब बॉडी के अंदर क्या होता है, बॉडी के अंदर एक आर्टरी की बात करें अपन, आर्टरी जो सप्लाई करती है, राइट, जैसे एग्जांपल के लिए कोई ब्लड सप्लाई की आर्टरी आ रही है, इसको स्टमक को सप्लाई कर रही है, इंटेस्टाइन को सप्लाई कर रही है, राइट। लेकिन इनका जो वीनस रिटर्न है, आर्टेरियल सप्लाई तो आर्टरी से आ रही है, लेकिन इनका जो वीनस रिटर्न है वो वीनस रिटर्न कहाँ जाता है? लीवर में जाता है। वस्तुतः यूजुअली क्या होता है कि बॉडी के अंदर कोई आर्टेरियल सप्लाई आती है तो उसका वीनस रिटर्न हार्ट की तरफ जाता है, लेकिन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम में क्या होता है कि इनका जो वीनस रिटर्न है वो कहाँ जाता है? लीवर के अंदर जाता है और फिर लीवर से होके वो हार्ट में जाता है। मैं ये कहना चाहूँगा कि वो डायरेक्ट हार्ट के अंदर नहीं जाता है, लीवर से होता हुआ जाता है। तो आपके सामने यहाँ पे जो डायग्राम दिख रहा है, ये जो वेन है, राइट, और ये जो वेन है ये इंटेस्टाइन्स की वेन है जो डायरेक्ट कहाँ जा रही है? लीवर के अंदर जा रही है। अब इन वेन्स को लीवर में जाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि आर्टेरियल ब्लड सप्लाई यहाँ पर मौजूद है। कहाँ पर? आर्टेरियल सप्लाई यहाँ पे मौजूद है और कैपिलरी बनती है और कैपिलरी से ये वीनस रिटर्न यहाँ जाता है। तो अंदर जो फूड मटेरियल है, जो फूड पार्टिकल है, उनका एब्जॉर्प्शन कौन करेगा? ये ब्लड सर्कुलेशन जो है वो उनका एब्जॉर्प्शन करेगा। और वो जो फूड मटेरियल के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह है उनका जो एब्जॉर्प्शन कौन करेगा? ये ब्लड सर्कुलेशन करेगा, राइट। तो ये न्यूट्रिएंट्स वगैरह इस वेन्स के थ्रू होते हुए कहाँ जाते हैं? लीवर में जाते हैं। और लीवर में उन न्यूट्रिएंट्स का क्या होता है?
लीवर में उन न्यूट्रिएंट्स का क्या होता है? मेटाबॉलिज्म होता है। क्या होता है? मेटाबॉलिज्म होता है। तो उन न्यूट्रिएंट्स को यूज़ करने के अकॉर्डिंग केमिकल चेंजेस होते हैं, जिसको अपन मेटाबॉलिज्म कहते हैं। जो काम कौन करता है? लीवर करता है। तो मैं आपसे सिंपलेस्ट फॉर्म में ये कहना चाहूँगा कि नॉर्मली हमारे जितने भी ऑर्गन्स हैं उनके अंदर जो ब्लड सप्लाई आता है, राइट, हमारे अंदर जितने ऑर्गन हैं बॉडी के अंदर, उसमें जो ब्लड सप्लाई आता है वो कहाँ से? यहाँ से आता है, राइट, यहाँ से आएगा और ब्लड सप्लाई आएगा। लेकिन वो ब्लड सप्लाई जो है, वो ब्लड सप्लाई जो है वो डायरेक्ट कहाँ जाता है? हार्ट में जाता है। लेकिन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम में क्या होता है कि ब्लड सप्लाई आई, उस ब्लड सप्लाई ने ऑर्गन के अंदर से जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह हैं उनको एब्जॉर्ब किया और उसको कहाँ ले जाता है? वेन के थ्रू लीवर में चला जाता है। तो वे, वेन का जो सर्कुलेशन है, वेन का जो नेटवर्क है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम और लीवर के बीच में वेन का जो नेटवर्क है, यही वेन का नेटवर्क क्या कहलाता है? पोर्टल सर्कुलेशन, राइट। और किसी कंडीशन के कारण से यदि इन वेनस सर्कुलेशन के अंदर प्रेशर बढ़ जाता है तो इसको हम कहेंगे portal hypertension. इसको हम क्या कहेंगे? Portal hypertension. तो I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, राइट। बहुत ही सिंपल टॉपिक है, शॉर्ट टॉपिक है, लेकिन इम्पोर्टेंट है। आगे बढ़ेंगे। Portal hypertension, what is the portal hypertension? Portal hypertension क्या कहलाया जाता है, राइट। ये कोई भी आपसे पूछ सकता है कि portal hypertension क्या है। तो यहाँ पे सीधा सा बताना चाहूँगा कि portal hypertension is a increase in pressure within the portal vein. Portal vein के अंदर प्रेशर का क्या हो जाना, इंक्रीज हो जाना। तो आपको डेफिनेशन में क्या-क्या चीज़ें याद रखनी है। Portal hypertension, one second, portal hypertension, right, definition में क्या-क्या ध्यान रखना है कि portal hypertension is the increase, increase in pressure, pressure में इंक्रीजमेंट होना इन द पोर्टल वेन. तो पोर्टल वेन के अंदर प्रेशर का क्या होना, बढ़ जाना। Which carry blood from digestive tract to या डाइजेस्टिव ऑर्गन टू लीवर। उस वेन के अंदर ब्लड प्रेशर बढ़ जाना जो वेन डाइजेस्टिव ऑर्गन से लीवर की तरफ ब्लड को क्या करती है, लाती है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है the most common cause is cirrhosis. आपने लीवर सिरोसिस सुना होगा, राइट, और अगली क्लास में हम पढ़ सकते हैं लीवर सिरोसिस। तो उस तरह की जो डिजीज कंडीशन होती है उसमें portal hypertension हो जाता है। पोर्टल सर्कुलेशन का प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है। But thrombosis might also be causes, और इसके अंदर थ्रोम्बोसिस के बनने की संभावना भी रहती है, राइट। तो इस तरह से ये क्या हो गया, आपका portal hypertension का डेफिनेशन हो गया। I am repeating once again, portal hypertension is the increase in the pressure within the portal vein which carries blood from the digestive organ to the liver. It is also common या, uh, it is also cause is cirrhosis, या इसको हम लिवर सिरोसिस कहते हैं, right, liver cirrhosis. But thrombosis might also be cause. Liver cirrhosis और थ्रोम्बोसिस से भी ये चीज़ें होती है portal hypertension की। आगे बढ़ेंगे। अब हम, मैं आपको ये बता देना चाह रहा हूँ कि लिवर सिरोसिस और थ्रोम्बोसिस से कैसे होता है। तो जैसे लिवर सिरोसिस का मतलब ये रहता है कि यहाँ पे जो टिश्यू रहते हैं वो उनकी इलास्टिसिटी बहुत कम हो जाती है, स्क्लेरल फॉर्मेशन हो जाता है, राइट, टिश्यू का जो नॉर्मल फंक्शनिंग है वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो जो सप्लाई यहाँ से यहाँ जाती है वो उस सप्लाई को ले नहीं पाता है, तो ये सप्लाई यहीं पे बढ़ती रहती है और इस कारण से वेन के अंदर प्रेशर बढ़ जाता है। और दूसरा रीज़न बताया मैंने थ्रोम्बोसिस, तो यहाँ, यहाँ पे कि इस वेन के अंदर कहीं क्लॉट फॉर्मेशन यदि होता है तो यहाँ का ब्लड जो है उसके लिए ट्रैफिक बन जाता है और उस ट्रैफिक के कारण से यहाँ प्रेशर बढ़ जाता है। तो ये दो कॉजेस थे जिसको अपन ने डिस्क्राइब किया। आगे बढ़ेंगे। यदि कोई आपसे क्वेश्चन पूछे what is the portal hypertension, right dear students, university में अक्सर portal hypertension पे क्या आता है, शॉर्ट नोट्स आता है। क्या आता है, शॉर्ट नोट्स। और इस शॉर्ट नोट्स के मार्किंग जो रहती है वो रहती है 2 मार्क्स, 4 मार्क्स, 5 मार्क्स की मार्किंग इसमें रहती है। ये शॉर्ट नोट्स जो हैं वो शॉर्ट नोट्स आपको, अ, या तो डायरेक्ट क्वेश्चन से पूछ सकता है, राइट, क्वेश्चन से कैसे पूछ सकता है। Question number 1, define the portal hypertension, right, write down the classification and write down the management, total 10 number का क्वेश्चन। लेकिन शॉर्ट नोट में ये पूछ सकता है कि short note on the following, उसके अंदर ए में दे दिया portal hypertension, बी के अंदर दे दिया लिवर सिरोसिस, राइट। तो आपको एक एक छोटे छोटे पॉइंट्स को क्या करना है, डिस्क्राइब करना है। तो यहाँ पर भी पिछले साल के पेपर आपको देखने हैं, क्योंकि पिछले साल के पेपर यदि आप देखोगे तो आपको थोड़ा आइडिया मिलेगा किस तरह से क्वेश्चन बनते हैं, क्या नंबरिंग का वेटेज रहता है, क्या चीज़ें पढ़नी है, राइट, किन का इम्पोर्टेंस है, वो सारी चीज़ें समझ में आएंगी।
तो मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आपको पिछले जो पेपर हैं उनको देखना है। आगे बढ़ेंगे। What is the portal hypertension? Portal hypertension is an increase in the pressure within the portal vein that carry blood from digestive organ to the liver, जैसा कि हमने पहली स्लाइड में देखा। The increase pressure is caused by the blockage of the blood flow through the liver. Liver के द्वारा जो ब्लड फ्लो होता है, लीवर के द्वारा जो ब्लड फ्लो होता है, द्वारा का मतलब यह है कि लीवर फिर ब्लड कहाँ ले जाता है? इंफीरियर वीना केवा। लीवर ब्लड कहाँ ले जाता है? इंफीरियर वीना केवा के अंदर। तो इंफीरियर वीना केवा में भी यदि ब्लॉकेज हो तो वो लीवर पे भी वजन, लोड बढ़ जाएगा और हाइपरटेंशन करेगा। Increased pressure in the portal vein causes the large vein to develop across the esophagus and stomach to get around the blockage, and varices become the fragile and bleed safely. जैसा कि मैंने आपको डायग्राम में बताया कि यहाँ पे या तो यहाँ पे ब्लॉकेज आ जाना, उस कारण से यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रेशर बढ़ जाएगा, या फिर इस एरिया में क्या हो जाना, क्लॉट आ जाना। दो चीज़ें बताई मैंने, कौन सी, या तो ब्लॉकेज आ जाना या फिर क्लॉट बन जाना, राइट। तो उस कारण से यहाँ की जो वेन्स हैं, कहाँ की वेन्स, ये जो पोर्टल सर्कुलेशन वाली जो वेन है, ये वेन क्या हो जाएगी, स्वेलन हो जाएगी। ये वेन क्या हो जाएगी, इस तरह से, क्योंकि इनके अंदर क्या हो गया है, प्रेशर बढ़ गया है, राइट। तो मैं आपको वेन दिखाना भी चाहता हूँ, ये तो मैंने डायग्राम से बनाई है, ये, ये वेन जो आपको दिख रही है इसमें, राइट, ये वेन में क्या हो जाएगा, स्वेलिंग हो जाएगी। आगे बढ़ेंगे। What is the causes, right, portal hypertension क्या होता है? तो यूनिवर्सिटी एग्जाम के अंदर मेरे प्यारे मित्रों, यूनिवर्सिटी एग्जाम के अंदर आपको ये पूछा जा सकता है कि portal hypertension जो है, राइट, उसका इटियोलॉजी क्या है। क्या पूछा जाएगा, इटियोलॉजी। इटियोलॉजी क्या है, तो इटियोलॉजी के नाम से भी पूछा जा सकता है, right. Write down the aetiology. क्यों होता है portal hypertension? तो जैसा कि सर मैंने आपको बताया कि अभी जो पोर्टल सर्कुलेशन जो है उसके अंदर या तो ब्लड क्लॉट होना या फिर लीवर सिरोसिस होना, राइट। तो यहाँ पे वही है, तो यहाँ पे एक बार फिर रिवाइज कर दे रहा हूँ मैं, राइट, रिवाइज कर दे रहा हूँ। ये पोर्टल वेन है, राइट, पोर्टल वेन है, इसके अंदर प्रेशर बढ़ जाना है, ओके, और इसी को अपन क्या कहते हैं, portal hypertension कहते हैं। ये इसकी क्या हो गई, डेफिनेशन हो गई, राइट। डेफिनेशन कैसे हो गई कि portal hypertension is the increase the pressure in the portal vein which carries the blood from the digestive organ to the liver. जो डाइजेस्टिव ऑर्गन से लीवर की तरफ जो ब्लड फ्लो होता है, उस ब्लड फ्लो के अंदर क्या हो जाना, प्रेशर का बढ़ जाना। नेक्स्ट अपनी हेडिंग है what is the portal hypertension. तो portal hypertension वही है जो मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया, वही इसकी डेफिनेशन हो जाएगी। इसके बाद increase in the pressure, increase in the pressure, right, one second, increase in the pressure, इसी को अपन क्या कहते हैं, portal hypertension कहते हैं। इटियोलॉजी के अंदर लीवर सिरोसिस बताया, हेपेटाइटिस और अल्कोहल, हेपेटाइटिस और अल्कोहल एब्यूज होने के कारण से लीवर के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं, और लीवर टिश्यू जब डैमेज होते हैं तो उसकी हीलिंग के लिए वहाँ पे स्कार फॉर्मेशन होते हैं, और उन्हीं स्कार को अपन क्या कहते हैं, लीवर सिरोसिस कहते हैं, राइट। तो उस कारण से भी यहाँ पे प्रेशर का बढ़ जाना। इसके बाद है hepatitis, one second, hepatitis alcohol abuse के कारण से लीवर सिरोसिस होता है, ब्लड फ्लो के अंदर प्रेशर बढ़ जाता है, जिसको अपन portal hypertension कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, what are the symptoms. तो यहाँ पे कोई स्पेसिफिक सिम्टम्स नहीं है जिससे अपन यह आइडेंटिफाई करें कि पर्सन को portal hypertension है, राइट। लेकिन कुछ स्पेसिफिक सिम्टम जो सिस्टम से रिलेटेड हैं वो बता दे रहे हैं कि पहला तो अपने को ध्यान रखना है कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग होती है। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग क्यों होती है? क्योंकि एक छोटा सा डायग्राम बना दे रहा हूँ मैं, राइट। यदि आपको स्पीड ज़्यादा लग रही है तो आप वीडियो को स्लो करके भी देख सकते हैं। डायग्राम बना देता हूँ। ये जैसे कि इंटेस्टाइन है, राइट, इंटेस्टाइन है, और इंटेस्टाइन के साथ मैं यहाँ पे बना देता हूँ लीवर। क्या बना देता हूँ? लीवर। और इसके बाद एक आर्टरी बना देते हैं जिसके अंदर ये ब्लड सप्लाई हो रही है, या आर्टरी से यहाँ पे ब्लड सप्लाई, ब्लड सप्लाई आ रही है, ठीक है। इसके बाद ये पोर्टल वेन से ये ब्लड सप्लाई वापस जा रही है। अब जब पोर्टल वेन के अंदर प्रेशर बढ़ जाएगा, जब वेन के अंदर प्रेशर बढ़ जाएगा तो ये प्रेशर यहाँ रिलीज होता है, और यहाँ से ऑलरेडी प्रेशर आ ही रहा है, तो ये ब्लीडिंग इंटेस्टाइन के अंदर होती है। और इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, ब्लीडिंग हो रही है तो कैसे पता चलेगा? यहाँ का स्टूल के साथ ब्लड आएगा, स्टूल के साथ ब्लड आएगा, तो स्टूल के साथ यदि ब्लड आता है तो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग पे डाउट जाता है, और फिर सेकेंड डाउट portal hypertension पे भी जा सकता है। तो ये हमने देखा साइन एंड सिम्टम्स। पहला साइन एंड सिम्टम्स को समझा। दूसरा है असाइटिस। असाइटिस क्यों होता है? Accumulation of fluid in the abdomen cavity. Abdomen cavity के अंदर फ्लूइड का अक्यूमुलेशन हो जाने से जो कंडीशन बनती है उसको अपन असाइटिस कहते हैं। तो पहला सिम्टम को रिवाइज कर दे रहा हूँ। पहला तो इसके अंदर कोई स्पेसिफिक सिम्टम एसोसिएटेड नहीं रहता है, लेकिन दूसरी स्लाइड में क्या ध्यान रखना है कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग होती है जिसके अंदर black stool with black tarry stool आ सकते हैं या ब्लड विद the stool आ सकते हैं, राइट। वॉमिटिंग के अंदर भी स्टूल आ सकता है। और रप क्यों आ रहा है? क्योंकि rupture of the bleeding from the varices, intestine की जो ब्लड वेसल्स है उनका रप्चर होने के कारण से। अब यहाँ पे ऑक्यूमुलेशन ऑफ the fluid जिसको अपन असाइटिस कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट हेडिंग डायग्नोसिस। डायग्नोसिस के अंदर जांचें, फर्स्ट जांच जो अपन सीबीसी करते हैं, complete blood test, complete blood count CBC करेंगे, लीवर फंक्शन टेस्ट करेंगे, एलएफटी करेंगे, राइट। अल्ट्रासाउंड करते हैं, यूएसजी, सीटी स्कैन करते हैं, ओके। आगे बढ़ेंगे, एंडोस्कोपिक, पिछली कई क्लासेज में मैंने एंडोस्कोपिक के बारे में बार बार समझा दिया है, राइट। और आगे बढ़ेंगे, ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट किस तरह से किया जाए, तो यहाँ पे पहला इंप्रूव your diet, diet को इंप्रूव करना है, पर्सन की डाइट को इंप्रूव करना है। कैसे इंप्रूव करना है? अल्कोहल कंजम्पशन को रोकना है, एक्सरसाइज रेगुलर करना है और स्मोकिंग को बिल्कुल बंद करना है। तो ये तो लाइफ स्टाइल हो गया। नेक्स्ट हो गया बीटा ब्लॉकर्स। बीटा ब्लॉकर्स का एग्जाम्पल मैं बताऊंगा प्रोपेनोलोल। दूसरा एग्जाम्पल है आइसोसॉर्बिड। अब सर ये बीटा ब्लॉकर कैसे बीपी को कम करते हैं, तो बीटा ब्लॉकर्स के बारे में मैंने आपको समझाया था पहले कि ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल के अंदर एक क्वालिटी रहती है वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन की और वैसो डायलेशन की। वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन जो है वो बीपी को बढ़ाने के लिए काम करता है और वैसो डायलेशन जो है वो बीपी को कम करने के लिए काम करता है। लेकिन वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन कैसे होता है? ये बीटा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर के स्टिमुलेट होने से होता है। किससे होता है? बीटा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर जब स्टिमुलेट होते हैं तो वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन होता है और वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और हाइपरटेंशन होता है। तो हम जो ड्रग दे रहे हैं वो कौन सा दे रहे हैं? बीटा ब्लॉकर दे रहे हैं। तो बीटा एड्रीनर्जिक को क्या हो जाएगा? या ब्लॉक हो जाएगा। ब्लॉक होने के कारण से क्या हो जाएगा? वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं हो पाएगा और वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन जब नहीं हो पाएगा तो ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ पाएगा। तो इस तरह से ये क्या हो गया, हाइपरटेंशन को हाइपरटेंशन को ये कंट्रोल कर लेगा, राइट। तो पहला तो मैंने अल्कोहल कंजम्पशन को कम करने का बताया, एक्सरसाइज रेगुलर करना है और स्मोकिंग को रोकना है। बीटा ब्लॉकर्स, portal hypertension वाले पेशेंट को बीटा ब्लॉकर्स चलते हैं, प्रोपेनोलोल चलता है, आइसोसॉर्बिड चलता है, एटेनोलोल चलता है, राइट, इस तरह से चलता है। नेक्स्ट स्क्लेरोथेरेपी। स्क्लेरोथेरेपी क्या है, तो एक डायग्राम के द्वारा मैं आपको समझाना चाहूँगा। पहले एक डायग्राम बना देता हूँ कि सपोज ये जुगुलर वेन है, राइट। एक सेकंड, सपोज क्या करें, सपोज करें आप कि ये क्या है, एक तरह से जुगुलर वेन है। क्या है? जुगुलर वेन, ओके। और जुगुलर वेन कहाँ जाती है? जुगुलर वेन जाती है हार्ट के अंदर। कहाँ जाती है? हार्ट के अंदर, हार्ट में जाती है, सबके हार्ट में ही जाती है, राइट। इसके बाद हार्ट से नीचे कौन सी वेन निकलती है? इंफीरियर वीना केवा। कौन सी वेन निकलती है? इंफीरियर वीना केवा। अब सर मैंने यहाँ पे बना दिया लीवर, कहाँ बना दिया? मैंने यहाँ पे बना दिया लीवर, राइट। अब लीवर की जो वेन है वो कहाँ जाती है? इंफीरियर वीना केवा में जाती है। लीवर की वेन कहाँ जाती है? इंफीरियर वीना केवा में जाती है और ऊपर हार्ट में। लेकिन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम की जो वेन्स हैं छोटी छोटी, वो कहाँ आती है? वो यहाँ पे आती है, यहाँ पे, ठीक है। ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम की वेन लीवर में आती है। तो लीवर से ये वेन आती है, यहाँ पे ब्लड वेसल से छोटी छोटी, और ये ब्लड फिर यहाँ पे वेन से होता हुआ ये हार्ट से चला जाता है। तो ये चीज़ें क्या हो गई? कौन सी चीज़ें? ये हो गई हेपेटिक, ये चीज़ें हो गई पोर्टल सर्कुलेशन हो गया। ये क्या हो गया? पोर्टल सर्कुलेशन हो गया। तो लीवर के बाहर है तो एक्स्ट्रा हेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन, और जो पोर्शन लीवर के अंदर है उसको अपन इंट्रा हेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन कहते हैं। I am repeating once again, जो सर्कुलेशन लीवर के बाहर है उसे extra hepatic liver, extra hepatic portal circulation कहेंगे, जो सर्कुलेशन लीवर के अंदर है उसे इंट्रा हेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन कहते हैं। और ये जो है ये क्या हो गया? ये when, Venus supply हो गई, जो कि कहाँ जा रही है? इंफीरियर वीना केवा के अंदर जा रही है। ओके, इस तरह से ब्लड का फ्लो रहता है। अब हम क्या करते हैं, एक शंट लगाते हैं। शंट क्या, शंट लगाते हैं यहाँ से जुगुलर वेन के अंदर। तो जुगुलर वेन के अंदर हम एक ल्यूमन में कैथेटर इंसर्ट करते हैं। तो जुगुलर वेन के अंदर कैथेटर इंसर्ट करते हैं। हम यहाँ पे सर्जरी नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे सर्जरी नहीं कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, कैथेटर इंसर्ट कर रहे हैं। किसके अंदर कर रहे हैं? वेन के अंदर। जिस तरह से आप हाथ के अंदर इंट्रावेनस इंजेक्शन लगाते हैं, वैसे यहाँ पे फिजिशियन क्या करते हैं, जुगुलर वेन के अंदर कैथेटर इंसर्ट करते हैं। और कैथेटर इंसर्ट किया, इसका मतलब ये सर्जिकल मेथड नहीं हुआ। कैसा मेथड हुआ? नॉन सर्जिकल। पहली बात तो ये नॉन सर्जिकल मेथड हुआ। दूसरा ये कि ये जो ल्यूमन है, राइट, जुगुलर वेन का जो ल्यूमन है उसके अक्रॉस जाएगा। तो ल्यूमन के अक्रॉस यदि कोई चीज़ जाती है तो उसको अपन कहते हैं ट्रांस, ट्रांस कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रांस। तो ट्रांस जुगुलर हो गया। ये क्या हो गया? ट्रांस जुगुलर। तो ट्रांस जुगुलर इंसर्शन प्रोसीजर हो गया। क्या हो गया? Trans jugular insertion. Trans jugular catheter को इंसर्ट किया, कैथेटर को यहाँ पे इंसर्ट करके यहाँ पे शंटिंग करते हैं। अब शंटिंग क्या है वो चीज़ बता दे रहा हूँ मैं। शंटिंग क्या है उसको समझेंगे, ठीक है। <clears throat> Shunting को समझने के लिए एक और डायग्राम बनाते हैं। <clears throat> Shunting को समझने के लिए सपोज ये ब्लड वेसल है, राइट, ये क्या है? ब्लड वेसल है। इस ब्लड में यहाँ पे क्या है, एक सेकेंड में आगे की स्लाइड पे बना दे रहा हूँ, यहाँ बना दे रहा हूँ, स्पेस अलग है, स्पेस चाहिएगा। सपोज करो कि ये ब्लड, सॉरी, वन सेकंड, सपोज करो ये ब्लड वेसल है, वेन है, राइट। इन वेन्स का कहाँ जाना है, ये ब्लड जो है इसको आगे यहाँ पे जाना है, लेकिन ब्लड आगे नहीं जा पा रहा है। क्यों नहीं जा पा रहा है? क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया, क्लॉट फॉर्मेशन हो गया। यहाँ पे क्या हो गया, क्लॉट फॉर्मेशन हो गया। तो हम क्या करते हैं, सर्जन क्या करते हैं कि यहाँ से यहाँ शंट बना देंगे। शंट, शंट कैसे बना देंगे, यहाँ से यहाँ जो है वो रास्ता बना देंगे। तो इसी को अपन क्या कहते हैं, शंटिंग कहते हैं। उससे क्या होगा, ये ब्लड यहाँ से होता हुआ यहाँ पे चला जाएगा, इसको अपन क्या कहते हैं, शंटिंग कहते हैं। तो पिछले स्लाइड में आ जाते हैं, पिछले डायग्राम में आ जाते हैं यहाँ पे, उसी को अपन क्या कहते हैं, शंटिंग कहते हैं, राइट। तो शंटिंग को समझने के लिए मैंने अलग स्लाइड सेलेक्ट करी थी। तो वो शंटिंग वाली चीज़ यहाँ पे की जाती है। कहाँ की जाती है, इंट्राहेपेटिक सर्कुलेशन के अंदर की जाती है। कहाँ की जाती है, इंट्राहेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन में की जाती है। लेकिन कैथेटर कहाँ से डाला जाता है, ट्रांसजुगुलर से डाला जाता है। इसलिए प्रोसीजर का नाम क्या हो गया, transjugular intrahepatic, sorry, transjugular intrahepatic portal system shunting, transjugular intrahepatic portal system shunting, trans hepatic, transjugular intrahepatic portal shunting system, right, portal system shunting, right. तो यही यहाँ पे क्या है, डायग्राम के अंदर समझने का है, जो मैं आपको एक बार फिर से बता दे, रीडिंग करके बता दे रहा हूँ। स्क्लेर, स्क्लेरोथेरेपी जो है, राइट, वन सेकंड, यस, तो स्क्लेरोथेरेपी को इसी को कहते हैं स्क्लेरोथेरेपी। एक सेकंड, ये रहा टिप्स, जिसको अपन टिप्स के नाम से जानते हैं, transjugular intrahepatic portal system shunting, right. यहाँ पे इसका पूरा डिटेल भी दे रखा है, मैं बता दे रहा हूँ आपको। द अदर इंक्रीजिंग थेरेपी, एक थेरेपी है जिसका नाम है स्क्लेरोथेरेपी, अलग चीज़ है, उसको भी हम समझेंगे, पहले ये देख लो। Another increasingly popular therapy is called non surgical. Non surgical क्योंकि हमने सर्जरी तो की नहीं थी, ट्रांसजुगुलर डाला, transjugular intrahepatic portal system shunt ये इंप्लीमेंट किया जाता है। कैसे किया जाता है वो मैंने पिछले डायग्राम में आपको बता दिया है। It helps to control the acute bleeding and create a new pathway for the blood to flow from the portal vein into the other blood vessels. तो इस तरह से क्या हो गया, <clears throat> प्रोसीजर हो गया। अब देखते हैं स्क्लेरोथेरेपी। स्क्लेरोथेरेपी क्या है। <clears throat> स्क्लेरोथेरेपी को समझने के लिए मैं आपको एक और डायग्राम बता दे रहा हूँ।
ये लीवर है और लीवर के अंदर ये ब्लड जा रहा है, राइट। लीवर के अंदर ब्लड जा रहा है, पोर्टल वेन वाला ब्लड जा रहा है। और यहाँ पे क्या हो रही है, अनयूजुअल ब्लीडिंग हो रही है, एबनॉर्मल जो ब्लीडिंग होती है, एबनॉर्मल ब्लड फ्लो है, राइट। एबनॉर्मल ब्लड फ्लो को रोकने के लिए यहाँ पे बैंड जो है वो प्लेसमेंट करते हैं, रबर बैंड प्लेसमेंट करते हैं। तो रबर बैंड को यदि प्लेस करेंगे तो अनयूजुअल ब्लीडिंग यहाँ पे नहीं होगी, अनयूजुअल ब्लीडिंग नहीं होगी तो यहाँ पे क्लॉट फॉर्मेशन नहीं होगा और यहाँ पे ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ेगा, राइट। तो यही थेरेपी को अपन क्या कहते हैं, स्क्लेरोथेरेपी कहते हैं। एक बार रीड आउट करके बता दे रहा हूँ, फिर डायग्राम से फिर मैं रिवाइज कर दूंगा। Treatment is called sclerotherapy. Banding, banding, bend करना है। Banding use, uses a solution that can helps to stop the bleeding in blood vessels of your liver. Banding involve the placement of rubber band to block unhealthy blood flow in enlarged vein flow और वेरिसेस, वेरिकोस मीन्स लीवर के अंदर आपके ये जो लीवर है, लीवर के अंदर जो अनयूजुअल जो ब्लीडिंग होती है, राइट, क्योंकि portal hypertension हो गया यहाँ पे, portal hypertension होने के कारण से लीवर में भी ब्लीडिंग होगी। तो जो ब्लड वेसल्स हैं, ब्लड वेसल्स यदि इस तरह से है तो ये नॉर्मल है, लेकिन वो प्रेशर के कारण से टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है तो वो वेरिकोज वेन कहलाती है, राइट। तो उन, उन वेन्स को क्या कर दिया जाता है, बैंड कर दिया जाता है ताकि वहाँ पे प्रेशर और ज़्यादा ना बढ़े और वो रप्चर ना हो जाए। तो इसी को अपन क्या कहते हैं, स्क्लेरोथेरेपी कहते हैं। क्या कहते हैं, स्क्लेरोथेरेपी। आगे बढ़ेंगे, कॉम्प्लिकेशन। तो लीवर डैमेज के अंदर सबसे ज़्यादा जो कॉम्प्लिकेशन होते हैं, portal hypertension के जो कॉम्प्लिकेशन रहते हैं वो रहते हैं पोर्टल हाइपरटेंसिव गैस्ट्रोपैथी, मतलब कि portal hypertension से होने वाला, अ, स्टमक का डिजीज, स्टमक के अंदर क्योंकि एक्सेसिव ब्लीडिंग होने के कारण से, राइट, एक्सेसिव ब्लीडिंग होने के कारण से गैस्ट्रिक सिस्टम में, जीआई सिस्टम के अंदर एक्सेसिव ब्लीडिंग होने के कारण से gastropathy. The condition affect the mucous membrane of your stomach and enlarge blood vessels. Stomach और, अ, बड़ी-बड़ी जो ब्लड वेसल्स हैं उनको ये कंडीशन अफेक्ट करती है। It created, a, sorry, ये तो वो जो प्रोसीजर था, राइट। तो इस तरह से ये इसको यहाँ पे आपको नहीं समझना है क्योंकि ये पिछली स्लाइड का मैटर है जो यहाँ पे गलती से आ गया है, राइट। तो ये सारा कॉम्प्लिकेशन हो गया। तो I hope कि आपको ये portal hypertension बहुत छोटा टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझ में आया हुआ होगा, राइट। और एक नोटिस आपके लिए और है, वो ये है कि आपको अपनी अटेंडेंस के लिए, आपको अपनी अटेंडेंस के लिए क्या करना है? एक एसएमएस करना है। एसएमएस कैसे करना है मैं सारा डिटेल बता दे रहा हूँ आपको। Send me SMS with your name and this topic. आपको अपने नाम के साथ साथ एसएमएस करना है। Example, if your name is Rohit, यदि आपका नाम रोहित है तो आपको एसएमएस कैसे करना है? सेंड एसएमएस, कैसे एसएमएस करना है? Portal hypertension रोहित, ये एसएमएस में लिखना है और इस नंबर पे आपको क्या करना है? एसएमएस करना है। डेली के डेली ये एसएमएस आपको कर देने हैं। आपको विद इन टू डेज़ के अंदर एसएमएस कर देना है। एक दिन मैं क्लास लॉन्च करता हूँ या अपलोड करता हूँ तो सेम डे भले आप नहीं देख पाएँ कोई दिक्कत नहीं, अगले दिन तो कम से कम उसे देख ही लें और अपना अटेंडेंस फुलफिल करने के लिए एसएमएस भी ज़रूर करें, राइट। सिंपल एसएमएस करें, व्हाट्सअप करें, कोई भी करें, लेकिन मेरे इस नंबर पर आप एसएमएस ज़रूर करें आपके अटेंडेंस के लिए। और ये सारी अटेंडेंस आपके ऑफलाइन भी रिकॉर्ड हो रही है, ऑन डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड हो रही है। Don't forget, right. Send SMS within two days of release of your topic, ठीक है। जब भी टॉपिक यूट्यूब पर लॉन्च हो जाता है आप उसे देखते हैं तो कम से कम उस दिन या दूसरे दिन, पूरे दिन चौबीस इंटू दो अड़तालीस घंटे दे रहा हूँ एक क्लास के लिए। फिर अब मैं धीरे धीरे यूट्यूब से सारी क्लासें हटाने वाला हूँ, तो जिन लोगों ने क्लासें नहीं देखी हैं देख लें और जल्दी से जल्दी अपनी अटेंडेंस को फुलफिल करवा लें और to prevent your absent marking, right. Okay, thank you, all the best. मैं फिर से रिवाइज कर रहा हूँ, जो पिछली क्लासेस हैं आप इस भरोसे मत बैठना कि हम एग्ज़ाम के एक दिन पहले सारी क्लासें देख लेंगे, ऐसा नहीं होता है, पॉसिबल नहीं होता है प्रैक्टिकली। अब मैं पिछली सारी क्लासेस हटाऊंगा क्योंकि अ, उसको हटाना बहुत ज़रूरी है। Okay, all the best.